Audio Jungle.
आम से लेकर खास तक पूरे विश्व में कोरोना का असर देखने को मिल रहा है। इसी बीच अमिताभ बच्चन ने अपने फैंस को एक ऐसी खबर दी जिससे सभी मायूस हो गए। दरअसल हिंदी सिनेमा के महान नायक अमिताभ बच्चन को कोरोना हो गया है। शनिवार देर शाम उन्हें मुंबई के नानावती अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर हुए परीक्षण में वो कोविड 19 वायरस से संक्रमित पाए गए। अमिताभ बच्चन ने खुद एक ट्वीट के जरिए इसकी पुष्टि की है। अमिताभ बच्चन का स्वास्थ्य पिछले कुछ महीनों से गड़बड़ चल रहा है और चिकित्सकों ने उनके मुंबई की बाहर यात्रा करने पर भी रोक लगा दी थी। कल रात दस बजकर बावन मिनट पर अमिताभ बच्चन ने अपने कोरोना पॉजिटिव होने की पुष्टि की और ये भी कहा कि उनके संपर्क में जितने भी लोग पिछले दस दिन में आए हैं, सब अपना टेस्ट जरूर करा लें। अमिताभ बच्चन के परिवार के सभी सदस्यों और उनके स्टाफ का भी टेस्ट किया गया है, जिसके परिणाम अभी आने बाकी हैं। अमिताभ बच्चन ने अपने ट्वीट में बताया कि वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और अस्पताल में भर्ती हैं। परिवार के बाकी सदस्यों और स्टाफ का टेस्ट किया जा रहा है और रिपोर्ट का इंतजार है। इसके साथ ही बिग बी ने ट्वीट में आगे उन सभी लोगों से अपना कोरोना टेस्ट करवाने के लिए कहा जो उनसे आखिरी दस दिनों में मिले हैं। दोस्तों, अमिताभ बच्चन के स्वास्थ्य से जुड़ी हर एक लेटेस्ट खबर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।